और मेरे चटोरो कैसे हो आप आज के वीडियो में हम लोग बनाएंगे हनी चिली पटेटो आप अवास सुनिये इसके कितने ज़्यादा क्रिस्पी है यह और जो हम लोग इसकी सॉस बनाएंगे वो बिल्कुल स्पाइसी और थोड़ी सी मीठी और तिल के टेस्ट के साथ बहुत ही जदा बढ़िया रेसिपी है दोस्तो शुरू करें क्या दोस्तो हनी चिली पटेटो की रेसिपी शुरू करते सबसे पहले तो हम लोग को आलू चाहिएंगे मेरे पस यह आपर चार मीडियम साइज के आलू है इनको मैंने लंबा लंबा काटकर तयार कर लिया है आ लात में में नमक डाल दूँगा आपने देखा होगा मैंने बिना पानी डाला था आलू को चार आलू में मैंने दो चमच नमक इस्तमाल किया है अब मैं इसमें चार कप पानी डाल दूँगा मतलब एक आलू में एक कप पानी अब हम लोग गैस को मीडियम रखेंगे और इसको गरम करेंगे जब तक इसमें एक उबाल ना आ जाए जब इसमें एक उबाल आ जाता है दोस्तों तब हम लोग फ्लेम को लो कर देंगे मतलब प्रिम को कम कर देंगे और इसको पाँच मिनिट तक पकाएंगे ये स्टेप करने से क्या होगा इसकी मान निकल जाएगे मतलब स्टार्च निकल जाएगा और साथी में आलू में टेस्ट आजाएगा नमक का अगर आपने मेरा फ्रेंच फ्राय का वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा मान निकालना कितना जरूरी है पूरे पांच मिनिट बाद हम लोग के आलू बिलकुल तयार है अब मैं इसको चान लूँगा और पानी फेक दूँगा आलू तयार है दोस्तों अब मैं ये आलू को एक बड़े मिक्सिंग बोल में डाल दूँगा और इसकी हम लोग पहली कोटिंग करेंगे इसको क्रिस्पी बनानी की जो की होगी सूखी कोटिंग तो मैंने इसमें एक बड़ा चमच मैदा डाल दिया है मैदा के साथ साथ मैं इसमें एक बड़ा चमच चावल का आठा डाल दूँगा अगर आपकी पास चावल का आठा नहीं हो तो आप कॉन फ्लार भी इस्तमाल कर सकते हो वैसे तो आप चावल को एक बार मिक्सी में डाले और इसको चला लेजिए आपके पास चावल का आठा तयार हो जाएगा हम अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे जब तक के आलू की फाडियों में मैदा और चावल का आठा अच्छी तरह मिक्स ना हो जाए इससे क्या होगा हम लोग की जो second coating होगी जो की गीली वाली होगी चिपक जाएगी ये तैयार है अब हम लोग इसकी second coating बनाते एक और mixing bowl है मेरे पास या पर इसमें मैं मैंदा डाल दूँगा एक चौथाई cup है दोस्तो मतलब चार बड़े चम्मच उतना ही मैं इसमें चावल का आठा डाल दूँगा फिर से आप corn flour इस्तमाल कर सकते हो अगर आपके पस चावल का आठा नहीं है तो मैंने इसमें नमक भी डाल दिया अब इसको अच्छे तरह mix करेंगे और फिर धिरे धिरे थोड़ा थोड़ा पाने डालेंगे और इसका एक गाड़ा batter बना लेंगे मतलब थिक बैटर बना लेंगे आप देख सकते हो दोस्तों मैंने एकदम थिक बैटर बनाया है अगर ये बैटर पतला होगा तो हम लोग आलू ज़ादा क्रिस्पी नहीं बनेगा अब हम लोग इसमें आलू डाल देंगे जो हम लोग ने पहले तयार किये थे और फिर हाथ से इसको अच्छे तरह मिक्स कर देंगे आप देख सकते हो बहुत ही बड़िया कोटिंग हुई है ना आलू में आलू बड़िया लग रहे है अब इसको पकानी के तयारी कर लेते हैं तो मैंने एक कड़ाई गरम करिये और इसमें मैंने तेल डाल दिया क्योंकि हम लोग को इसको फ्राई करना पड़ेगा जैसे ही तेल अच्छी तरह गरम हो जाता है हम लोग इसमें आलू डाल देंगे और फिर इसको फ्राई करेंगे मीडियम फ्लीम पर मीडियम फ्लीम में फ्राई करने से ये बाहर से एकदम कुरकुरे बनेंगे और अंदर से एकदम fluffy बनेंगे दोस्तो यह आलू एकदम अच्छी तरह fry हो चुके है एकदम हलके हो चुके है एकदम crispy हो चुके है एक बार आवास सुनूगे क्या एकदम बढ़िया सुनाई दे रहे है कि नहीं आप इस आलू को बिल्कुल ऐसे भी सर्फ कर सकते हो एक तरीके से आप french fry भी कह सकते हो इसको अब हम लोग तेल को एकदम high heat पे रख देंगे दोस्तो और तेल जब तक गरम हो रहा तब तक हम लोग तिल सेक लेते हैं मतलब sesame seeds सेक लेते हैं छोटे से पैन में मैंने तिल डाल दिया अब हम लोग इसको roast करेंगे जब तक ये चटकने ना लग जाए दोस्तो तिल तयार है अब हम लोग क्या करेंगे आलू को फिर से fry कर लेंगे मतलब flash fry कर लेंगे मतलब इसको golden कर देंगे तेल अच्छी तरह गरम है मैंने आलू डाल दिया इसको continue चलाते हुए एक मिनिट पकाएंगे इस step को flash fry बोलते है कलर देखिए बिल्कुल बढ़िया लग रहा है कि नहीं आवाज और भी ज़्यादा बढ़िया है चलिए दोस्तों हम लोग का आलू बिल्कुल तयार है honey chili potato के लिए हम लोग अब क्या करेंगे एक Chinese कढ़ाई गरम करेंगे आप कोई भी normal कढ़ाई गरम कर सकते हो जैसे ये गरम होती है हम लोग इसके चारो तरफ से तेल डाल देंगे मैंने यहाँ पर दो चमच तेल इस्तमाल किया है क्योंकि कढ़ाई एकदम गरम थी तो तेल भी एकदम instantly गरम हो जाएगा हम लोग इसमें फटाफट लहसुन डाल देंगे मैंने यहाँ पर चार कलिया इस्तमाल करी है उसी के साथ में हरे मिर्स डाल देंगे एक मिनिट पकाने के बाद हम लोग इसमें फटाफट प्यास डाल देंगे दोस्तो आप चाहो तो प्यास को skip कर सकते हो मैंने छोटा से एक प्यास लिया था और उसी के साथ में मैंने थोरी सी कैपसिकम भी लिए है क्योंकि चिली पटेटो है तो कैपसिकम तो डले गई अब इसको फटाफट मिक्स करके वापिस एक मिनिट पकाएंगे चलिए दोस्तो बड़िया लग रहा है अब हम लोग इसमें डाल देंगे नमक मैंने यहापर आदा चम्मच नमक इस्तमाल किया है और आदा चम्मच चीनी भी इस्तमाल किया है क्योंकि जादा स्पाइसी नहीं करना है इसलिए हम लोग ने इसमें चीनी भी डाली अब फटाफट हम लोग इसमें sauce भी डाल देते है मैंने यहाँ पर एक चम्मच soya sauce इस्तमाल किया दोस्तों यह light soya sauce है अगर आप dark soya sauce इस्तमाल कर रहे हो तो एकदम कम करिएगा साथी में मैंने एक चम्मच lalmit sauce भी इस्तमाल किया मतलब red chili sauce यह एक बड़ा चम्मच था अब फटा फट इसको mix करेंगे आप धुआ देखिए इसमें यह धुए से ही पता चल जाता है कि कितनी बड़िया recipe बनने वाली है एक मिनिट तक अच्छी तरह mix करने के बाद यह तैयार है थोड़ा से इसको balance करने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा ketchup भी डाल दिया और फिर इसको mix करेंगे नाम इसका chili potato है तो इसको spicy होना भी जरूरी है तो मैंने इसमें थोड़ा सा काली मिर्च डाल दिया है अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो यह छोड़ सकते हो हम लोग इसमें पानी भी डाल देंगे मैंने यहापर आदा कब पानी इस्तमाल किया है अब यह high flame में वापिस दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे इसके लिए एक slurry बनाएंगे ताकि यह पानी मतलब इस sauce को गाड़ा कर सके मैंने एक छोटे से bowl में एक चमच कॉन फ्लार लिया है उसी के साथ में मैंने तीन बड़े चमच पानी डाला है इसको फटाफट मिक्स कर दिया और फिर यह जो कॉन फ्लार और पानी का मिश्टर है ना इसको हम लोग एक चमच करके डालेंगे, हम लोग के sauce में और इसको चलाएंगे इससे क्या होगा? हम लोग के sauce एकड़म गाड़ी हो जाएगी और एकड़म सौसी हो जाएगी ये डालने से हम लोग के आलू में ये sauce बहुत ही अच्छी तरह कोट होगी बिल्कुल बढ़िया लग रहा है आप देख सकते हो दोस्तों गाड़ा हो चुका है एकदम बढ़िया लग रहा है तो मैंने अब गैस को बंद कर दिया है हम लोग इसमें थोरा सा हरा प्यास डाल देंगे हरा प्यास के साथ साथ मैंने इसमें तीन बड़े चम्मच जितना हनी भी डाला है अगर आपको एकदम स्पाइसी चिली पटेटू पसंद है तो आप शहत को छोड़ भी सकते हो मतलब हनी को नहीं भी डाल सकते हो बिल्कुल बड़िया लग रही है हम लोग की साथ हम लोग अब इसमें आलू डाल देंगे और एक बार फाइनली मिक्स कर देंगे और फिर हम लोग का घर में बना हुआ हनी चिली पटेटू बिल्कुल तयार है फटा फट सर्फ कर देते हैं यह लीजे दोस्तो हम लोग का एकदम ज़्यादा क्रिस्पी एकदम ज़्यादा टेस्टी एकदम ज़्यादा चट पटा हनी चिली पटेटो तयार है आप भी इसको जरूर ट्राई करिएगा सर्फ करने से पहले आप थोड़ा बहुत और गार्निश कर सकते हो मिलता हूँ आपको जल्दी एकदम टेस्टी वीडियो के साथ और हां रेसिपी अच्छी लगी तो सब्सक्राइब जरूर करना बाई बाई टेक केर